So hello and welcome you all I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Oil Corporation लिमिटेड की। सो, IOC में अगर हम देखें तो बिल्कुल हाँ हमें dividend मिल सकता है। ईयर के एंड एंड तक भी हमें dividend मिल सकता है, हाईली चांसेस है इसके। उसके पीछे का रीज़न क्या है वो मैं बताने वाला हूँ। और वही अगर देखें तो आप स्टॉक में थोड़ा वेट करते हो तो शेयर में आपको काफ़ी तगड़ा प्रॉफिट भी हो सकता है। बारह रुपये तक का प्रॉफिट आपको एक शेयर पे होने वाला है। तो कैसे होगा वो भी मैं बताऊंगा। साथ ही हम बात करने वाले हैं इसके RIGHT ISSUE की, तो भी हम देखेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आप प्राइस एक्शन सीखना चाहते हो तो आप हमारे सेकंड चैनल जिसका नाम है चार्ट वाला, उसे सब्सक्राइब कर सकते हो। उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। काफ़ी छोटे-छोटे वीडियोस हमने अपलोड किए हैं जिससे आपको काफ़ी इजी होगा सीखने के लिए, तो लिंक नीचे मिल जाएगी। साथ ही निफ्टी बैंक निफ्टी की अपडेट्स आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक उसकी भी नीचे ही है। IOC की अगर बात की जाए तो शेयर ने हमें आज गिरावट के साथ क्लोजिंग दी। पिचानवे पैसे तक की गिरावट शेयर में आज नज़र आती है। 1.04% के बेसिस पे ये शेयर गिरा है। नब्बे रुपये के राउंड आप देख सकते हो स्टॉक में आज हमें क्लोजिंग नजर आई और बिल्कुल यहाँ पर पिछले पाँच दिन में स्टॉक में कंटिन्यूसली गिरावट आ ही रही है। और वही अगर देखें पिछले पाँच दिन में स्टॉक दो रुपये पैंतीस पैसे गिरा है। एक महीने में अगर देखें तो यहाँ पर कॉस्ट टू कॉस्ट यहाँ रिटर्न देखने को मिलते हैं। प्रीवियस अगर डेज़ की मैं बात कर लूँ तो रिटर्न पॉजिटिव थे, बट अभी अगर देखें तो नेगेटिव है। छः महीने में बारह रुपये तक की बढ़त है और एक साल में स्टॉक यहाँ पर बाईस रुपये तक बढ़ चुका है। तो यहाँ पर शेयर में बढ़त भी नज़र आती है, स्टॉक में अगर देखें तो गिरावट भी आज नज़र आई है। वही अगर देखें न्यूज़ की बात कर लें तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक न्यूज़ आ रही है जो IOC है, तो IOC to invest over 2600 crore to set up greenfield unit in north east. तो नॉर्थ ईस्ट में अगर देखें तो IOC की ओर से लगभग 2600 करोड़ के अराउंड तक का यहाँ पर ग्रीन फील्ड यूनिट्स का सेटअप लगाया जा रहा है। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ यहाँ पर सामने आ रही है। तो बिल्कुल आप इसका ध्यान रख सकते हो, एक पॉजिटिव न्यूज़ है यहाँ पर, इसका क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है या नहीं वो हमें देखना होगा। तो वो चीज़ भी हम आगे देखने वाले हैं। तो बिल्कुल ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है, इसका क्या इम्पैक्ट है वो हम देखेंगे। एक घंटे पहले ही ये न्यूज़ आई है तो देखना होगा। तो क्या आने वाले टाइम में IOC में हमें dividend मिलने वाला है, क्योंकि इसकी dividend हिस्ट्री को देखें तो यहाँ पर इसका रिकॉर्ड है कि हर साल ये दो से तीन बार तो dividend देता ही है। 2021 की मैं बात कर लूँ तो कंपनी ने चार बार तक के dividend दिए। 2022 की मैं बात कर लूँ तो कंपनी ने दो बार dividend दिया। साथ ही 2019 की बात कर लें तो हालांकि 19 में इसने दो बार दिए थे और सॉरी 2020 में इसने सिर्फ एक ही बार dividend दिया था क्योंकि कोविड का पीरियड था। पर 2018 में तीन बार, 2017 में तीन बार, 2016 में दो बार। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे इसकी प्रीवियस हिस्ट्री अगर आप देखोगे हर बार ये दो से तीन बार तो dividend देता ही है। बट IOC में इस बार की अगर बात की जाए तो IOC में सिर्फ 2023 में एक ही बार dividend मिला है, तीन रुपये पर इक्विटी शेयर का फाइनल dividend. इंटीरियम dividend अभी तक घोषित नहीं किया गया है। न्यूज़ पॉजिटिव है, स्टॉक में अगर देखें थोड़े लेवल्स नेगेटिव नजर आते हैं, बट बाकी काफ़ी हद तक चीज़ें पॉजिटिव हैं। तो 2023 में सिर्फ एक बार dividend मिला है, बट बाकी पिछले रिकॉर्ड्स की बात करें तो हर बार दो से तीन बार या फिर चार बार dividend तो ये देता ही है। एवरेज dividend यहाँ पर ये देता ही है। तो यहाँ पर हाईली चांसेस है कि हमें 2023 में मिलेगा। अब बात करते हैं RIGHT ISSUE की, तो कंपनी की ओर से हाँ बिल्कुल अप्रूव कर दिया गया था। जो IOC का बोर्ड है उसकी ओर से अप्रूवल यहाँ पर दे दिया था कि ये RIGHT ISSUE लाने वाला है। लगभग RIGHT ISSUE से ये बाईस हज़ार करोड़ के अराउंड तक का फंड रेस करने वाले हैं। और वही अगर देखें तो ये इसके लिए अप्रूवल हो गया है। बट कंपनी ने लास्ट dividend के टाइम ही ये चीज़ें भी कही थी कि हाँ हम dividend dividend के साथ जो अपडेट आई थी तभी यहाँ पर RIGHT ISSUE की अपडेट आई थी कि हाँ हम RIGHT ISSUE लाने वाले हैं, बट कोई डेट यहाँ पर फिक्स नहीं हुई थी। तो जैसे मैंने आपको अभी जस्ट बताया कि 2023 में एक बार dividend मिला है, तो आने वाले नेक्स्ट dividend में हाईली चांसेस है कि IOC की ओर से RIGHT ISSUE का भी अपडेट दे दिया जाए, तो इस चीज़ का भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब बात करते हैं इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स की। लेवल्स की अगर बात कर ले तो कल जो लेवल हमने आपके साथ शेयर किए थे उन लेवल्स के हिसाब से स्टॉक में बिल्कुल अपसाइड के लेवल से हमें रिजेक्शन मिल रहा है। यहाँ पर हमने बात की थी स्टॉक में इस पॉइंट से गिरावट रही है, यहाँ पर भी आप देखोगे तो यहाँ से स्टॉक में हमने गिरावट देखी है, आप खुद यहाँ पर देख सकते हो। इस पॉइंट से भी आप देखोगे यहीं पर इसने कंसोलिडेट किया था और यहीं से फॉल आया था। तो ये लेवल जो है हमारे लिए काफ़ी हद तक इम्पॉर्टेंट हो गया था। तो यही चीज़ मैंने आपको कही थी कि इस पॉइंट से स्टॉक रिजेक्शन ले रहा है तो हाईली चांसेस है कि स्टॉक में आगे भी हमें रिजेक्शन देखने को मिलेगा। एग्जैक्टली यहाँ से स्टॉक गिरा, यहाँ से स्टॉक गिरा और अगेन आज यहाँ से स्टॉक गिरा, और यहाँ से गिरना था ही इसे, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें गैप अप हुआ था, लास्ट ट्रेडिंग सीजन की मैं बात कर रहा हूँ, और साथ ही अगर देखोगे इस गैप अप के साथ ही इस शेयर ने एक राइजिंग वेज टाइप चैनल भी यहाँ पर बनाया था। इस राइजिंग वेज टाइप चैनल के साथ साथ यहाँ पर भी रिजेक्शन था, हेवी प्रेशर था, यहाँ से भी था, दोनों ही ट्रेड लाइन्स का हेवी प्रेशर था। तो ये एक राइजिंग वेज टाइप पैटर्न के साथ साथ स्टॉक ने सीधा डाउन साइड की ओर यहाँ पर एक ब्रेकडाउन दिया। ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक हल्का सा ऊपर गया और सीधा फॉल यहाँ पर बता रहा है। तो हम आने वाले टाइम के लिए भी यहाँ पर नेगेटिव ही रहने वाले हैं, क्योंकि स्टॉक में अगर आप देखोगे inverted head and shoulder, sorry inverted pole and flag type pattern भी है, हम इसे कंसिडर कर सकते हैं कि यहाँ पर ये बन रहा है। इन्वर्टेड जो pole and flag type pattern एक बेरिश पैटर्न होता है और बिल्कुल यहाँ से एक सडन फॉल आया है, फ्लैग क्रिएट हुआ है, तो यहाँ से अगर फॉल आता है तो ये गिरावट कंटिन्यू होगी और जो नीचे सपोर्ट है वो एटी एट रुपीज़ का है। वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो बिल्कुल प्रॉपर फॉलिंग वेज टाइप आपको नज़र आता है। साथ ही अगर हम बात कर ले तो नीचे का जो लेवल है एटी एट रुपीज़ का लेवल, इस लेवल के अराउंड ये शेयर आ सकता है और एटी एट रुपीज़ के लेवल से ही ये स्टॉक सीधा सपोर्ट लेके ऊपर की ओर भी जा सकता है। इसकी हम उम्मीद कर रहे हैं क्योंकि 88 के लेवल से अगर आप देखोगे, मैं बात करूँ टू आवर के टाइम फ्रेम पर, तो दो घंटे के टाइम फ्रेम पर आप क्लियरली यहाँ पर अंडरस्टैंड कर पाओगे कि ये लेवल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इस पॉइंट से आप देखोगे पहले भी एक सपोर्ट नज़र आ चुका है, यहाँ पर भी एक सपोर्ट नज़र आ चुका है, अगेन यहाँ पर भी सपोर्ट है, अगेन यहाँ पर सपोर्ट लिया और अगेन ये डाउन साइड की ओर आ रहा है और यहाँ से सपोर्ट लेके शेयर अगेन ऊपर की ओर जा सकता है। तो इस पॉइंट का भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर जैसे ही सपोर्ट लेता है स्टॉक में सीधा बड़े मोमेंटम हमें नज़र आने वाले हैं, बट अगर यही लेवल ब्रेक होता है तो यहाँ से एक फॉल आएगा और 84 तक आता है। तो जैसे मैंने बताया कि हर शेयर पे आपको बारह रुपये तक का फ़ायदा होगा। जैसे यहाँ से स्टॉक ने बड़े जंप लगाए थे तो यहाँ पर अगर सपोर्ट लेता है तो हंड्रेड तक जाएगा ही जाएगा और हर शेयर पे आपको बारह रुपये तक के भी प्रॉफिट देखने को हमें मिल सकते हैं। लॉन्ग टर्म में बिल्कुल आप पॉजिटिव रहो। लॉन्ग टर्म में अगर बात करूँ मैं डे वन टाइम फ्रेम पर भी पॉजिटिव रह सकते हो, बट यहाँ पर जो ये ट्रेड लाइन है एक इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइन है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो एक गैप अप भी हुआ था, इस गैप पेंडिंग है, यहाँ पर स्टॉक यहाँ से गिरा भी है, तो हाईली चांसेस है कि इस पर्टिकुलर रेंज पे ये सपोर्ट ले लें। और यही ये रीज़न नहीं है, यही एक रीज़न नहीं है, वन वीक पर भी अगर मैं आपको बताऊं तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न यहाँ पर फॉर्म होता है। एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न यहाँ पर आप देख सकते हो फॉर्म हो रहा है। साथ ही यहाँ पर inverted head and shoulder type pattern यहाँ पर फॉर्म हो रहा है। इसका ब्रेक ब्रेकआउट हमें मिला बट उसके बाद सस्टेन नहीं किया, तो हाईली चांसेस है इस पॉइंट पे सस्टेन करेगा और यहाँ से सीधा एक सौ बारह रुपये तक के भी हाई ये लगा सकता है। और एक सौ बारह रुपये का हाई लगता है तो यहाँ पर आप देखोगे आपको एक ही बार में बीस से चौबीस रुपये तक के भी फ़ायदे हमें देखने को मिल सकते हैं। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो बिल्कुल यहाँ पर आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो लॉन्ग टर्म में भी, क्योंकि एक प्रॉपर सेटअप क्रिएट हो रहा है। और एक सौ बारह के लेवल से ये लेवल हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि एक सौ बारह रुपये के लेवल से भी स्टॉक में गिरावट रही है। एक सौ पचास रुपये के लेवल से भी जब ये गिरा था तब एक सौ बारह के लेवल से ही इसने पुल बैक लिया और फॉल देखने को मिला। तो वही टारगेट हम यहाँ पर है हमारा एक सौ बारह का as a short term basis पर भी है, और ये टारगेट इजी तरीके से स्टॉक अचीव कराकर हमें दे सकता है। सो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस करना है, फिर ही इन स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना।